हेलो दोस्तों, welcome to VR tricky. आज हम आपके सामने लेके आए हैं Bihar Board 10th का Offical Model Paper. जैसे ही ये रिलीज़ हुआ है वैसे ही हम आपके सामने आज Social Science का मॉडल पेपर लेके आए हैं। हम आगे आने वाली वीडियो में इसके साइंस, मैथ, संस्कृत के भी मॉडल पेपर जो कि ऑफिशियल Bihar Board द्वारा जारी किया गया है उनको लेके आएंगे। तो आप चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप तैयारी करते हैं Bihar Board 10th का एग्जाम देने वाले हैं 2022 में, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। जो Objective Question है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि Bihar Board द्वारा ये जारी किया गया है, एनुअल 2022 का है, ये लेटेस्ट जारी किया गया है, जो कि आज हम देखेंगे Social Science का मॉडल सेट। ठीक है, तो इसमें 80 ऑब्जेक्टिव है जिसमें से आपको 40 का आंसर देना होता है, लेकिन हम आप, आपको यहाँ पे 80 का 80 जो है वो डील करेंगे, यानी कि उसका सही सही आंसर बताएंगे। अगर आपको आंसर पता हो तो प्लीज़ आप कमेंट भी कर सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगी हो तो बताइएगा प्लीज़। चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे देखिए लिखा हुआ कि 80 क्वेश्चन आएंगे जिस, जिसमें से आपको 40 के ही सही उत्तर देने हैं। ठीक है, आप इसको पूरा देखिएगा ताकि आपको ये अंदाज हो सके कि इस तरह के क्वेश्चन पूछते हैं और यहाँ से क्वेश्चन लड़ते भी हैं, ऐसा नहीं है कि क्वेश्चन नहीं लड़ते हैं। तो प्लीज़ आप इसको पूरा देखिएगा। चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं Social Science का 10th का। पहला क्वेश्चन है हमारे पास, हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कहे जाते हैं। तो हिंद चीन में बसने वाले फ्रांसीसी कोलिन, यानी कि ऑप्शन नंबर सी होगा, कोलिन कहलाते हैं। दूसरा, रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ? मोस्ट इजी क्वेश्चन, जो कि रॉलेट एक्ट कब पारित हुआ सबको पता होगा, ये ए 1919 इसका आंसर हो जाएगा। तीसरा देखते हैं, जालियांवाला बाग हत्याकांड के विरोध में किसने अपनी नाइटहुड की उपाधि त्याग दी? तो इसका आंसर होगा रविंद्रनाथ टैगोर ने, जो कि नाइटहुड की उपाधि जो है लौटा दी थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 4 नंबर क्वेश्चन, जर्मनी के एका-, एकीकरण में किसकी भूमिका महत्वपूर्ण थी? जर्मनी के एकीकरण में बी बिस्मार्क। आप अपना, अ, आंसर जो है वो मिलाते चलिएगा, अगर आपको पता है तो आप अपना आंसर दीजिएगा, क्योंकि ये, अ, 80 क्वेश्चन है इसलिए हम इसमें ज़्यादा टाइम नहीं दे रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, आर्य समाज की स्थापना किसने की? म-, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, तो आर्य समाज की स्थापना स्वामी दयानंद सरस्वती ने की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सी पूर्ण स्वराज की मांग प्रस्ताव कांग्रेस के किस वार्षिक अधिवेशन में हुआ था? यानी कि पूर्ण स्वराज की मांग किस अधिवेशन में किया गया था? तो ये ए 1929, तो इसका आंसर हो जाएगा ए 1929 में पूर्ण स्वराज की मांग की गई थी। नेक्स्ट देखते हैं, भारत में सूती वस्त्र की प्रथम मिल खोली गई थी। भारत में सूती वस्त्र की प्रथम मिल कहाँ खोली गई थी? मद्रास, बम्बई, कोलकाता या सूरत? तो इसका आंसर हो जाएगा बी, बम्बई में जो है वो सूती वस्त्र, प्रथम सूती वस्त्र खोला गया था। नेक्स्ट देखते हैं, अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस यानी कि ए I T U C के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो 8 का आंसर होगा लाला लाजपत राय, यानी कि अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस के अध्यक्ष, प्रथम अध्यक्ष लाला लाजपत राय थे। 9 नंबर क्वेश्चन देखते हैं, हिंद चीन में अंतिम युद्ध की समाप्ति के समय अमेरिकी राष्ट्रपति कौन था?
तो इसका आंसर होगा निक्सन जो है वो अमेरिकी राष्ट्रपति थे हिंद चीन के अंतिम युद्ध में समाप्ति में। दस नंबर देखते हैं, विक्टर इमैनुएल ने किस प्रधानमंत्री सॉरी विक्टर इमैनुएल ने किसे प्रधानमंत्री नियुक्त किया? तो दस का आंसर हो जाएगा सी। कुछ कुछ क्वेश्चन आपको टफ दिखेंगे लेकिन ये बुक के बीच में से ही पूछे गए हैं, ठीक है। ग्यारह नंबर देखते हैं, रक्त और लौह की नीति का अवलंबन किसने किया? मोस्ट इजी क्वेश्चन है, सभी को शायद पता होगा। इसका ग्यारह का आंसर हो जाएगा लौह और रक्त की नीति बिस्मार्क द्वारा, ऑप्शन नंबर डी। नई आर्थिक नीति एनईपी जिसको बोलते हैं, एनईपी कब लागू हुई? नई आर्थिक नीति लागू हुई है 1921 में, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी 1921। तेरह देखते हैं, इंडियन एसोसिएट कमीशन का अन्य नाम क्या है? तो इंडियन एसोसिएट एसोसिएटरी कमीशन का अन्य नाम जो है वो है साइमन कमीशन। आपसे ये क्वेश्चन बहुत ही घुमा के पूछ रहा है, सभी को पता है कि साइमन कमीशन के बारे में, ठीक है, 1928 में जो कि भारत में आया था, इसी को अलग नाम से यहाँ पे देखिए कंफ्यूज करना चाह रहा है, लेकिन इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चौदह, महात्मा गांधी ने किस समाचार पत्र का संपादन किया था? महात्मा गांधी द्वारा संपादित कौन सा समाचार पत्र था? तो वो समाचार पत्र यंग इंडिया था, ठीक है, इसका आंसर बी हो जाएगा। गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की? गुटेनबर्ग ने सर्वप्रथम किस पुस्तक की छपाई की? तो बाइबिल की गुटेनबर्ग ने छपाई की, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, अशोक के अभिलेख किस लिपि में है? बहुत इजी क्वेश्चन है, सभी को मे भी पता होगा। तो इसका आंसर हो जाएगा रोमन, ठीक है, रोमन लिपि में। नेक्स्ट देखते हैं, सोल माफ़ कीजिएगा एक मिनट, सोलह क्या है, हमने कुछ छोड़ा हुआ है नहीं ना। सोलह अशोक के अभिलेख, तो इसका आंसर हो जाएगा ए ब्राह्मी लिपि में, ठीक है, ए हो जाएगा। सत्रह नंबर देख लेते हैं, बंगाल विभाजन कब वापस लिया गया था? इजीएस्ट क्वेश्चन है। बंगाल विभाजन जो है वो 1911 को वापस लिया गया था। देखिए अब आप यहाँ से सिर्फ बंगाल विभाजन पढ़ के ए लगा देते हैं आंसर, तो गलत होगा, क्योंकि बंगाल विभाजन 1905 में शुरुआत हुई थी और वापस लिया गया था 1911 में, तो इसका आंसर सी होगा। रूस में कब दासत्व समाप्त किया गया? तो रूस में इसका 18 का जो आंसर होगा वो होगा अठारह सौ इकसठ ईस्वी, ए नंबर। उन्नीस देखते हैं, किस सम्मेलन में एक मई को मजदूर दिवस मनाने का निर्णय लिया गया? तो किस सम्मेलन में जो एक मई को हम लोग मजदूर दिवस मनाते हैं आप देख सकते हैं, तो किस सम्मेलन में लिया गया था? तो इसका आंसर होगा द्वितीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में, आंसर नंबर बी होगा।
नेक्स्ट देखते हैं, हो ची मिन्ह की सरकार थी, हो ची मिन्ह की सरकार कहाँ थी? तो ये थी बी उत्तर वियतनाम में। आप सभी से रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ अगर आप 2022 में एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो Social Science की ये जो पूरी वीडियो है ऑब्जेक्टिव की प्लीज़ देखिएगा। वॉर एंड पीस किसने लिखी, जो वॉर एंड पीस जो है वो किसने लिखी थी? तो वॉर एंड पीस लिखी थी, 21 का आंसर होगा टॉलस्टॉय द्वारा लिखी गई थी, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा बी टॉलस्टॉय। सोवियत संघ का विघटन हुआ था, सोवियत संघ का विघटन कब हुआ था? तो इसका विघटन हुआ था 1991 में, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट देखते हैं, पटना को अजीमाबाद नाम किसने दिया? देखिए यहाँ पे पटना का अजीमाबाद नाम किसने दिया, पहले आप जानते हैं कि पटना को पाटलिपुत्र के भी नाम से जाना जाता था, फिर अजीमाबाद, फिर पटना के नाम से भी इसको जाने जाने लगा। तो इसका अजीमाबाद जो है वो ऑप्शन नंबर बी अजीम उस शान के नाम से ही दिया गया था। देखिए क्योंकि ये आगे अजीम भी है, ये अपने ही नाम से दिए थे अजीमाबाद का नाम, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 24, पाटलिपुत्र नगर की स्थापना किसने की थी? जैसे कि हमने अभी बताया कि पटना को पाटलिपुत्र भी कहा जाता है, तो उसी के हिसाब से पाटलिपुत्र नगर की स्थापना जो है वो ऑप्शन नंबर सी अजातशत्रु के द्वारा की गई थी, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट देखते हैं, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना किस संस्था द्वारा की जाती है? नेशनल इनकम जो है वो किसके द्वारा कैलकुलेट किया जाता है? तो इसका 25 का आंसर होगा, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, 25 का आंसर हो जाएगा एक केंद्रीय सांख्यिकी गठन, ठीक है। 26 देखते हैं, योजना आयोग का गठन कब हुआ? मोस्ट इजीएस्ट क्वेश्चन है। योजना आयोग का गठन जो है वो 15 मार्च 1950 को हुआ था, जो कि अब ये नीति आयोग में बदल गया है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उत्पादन के साधनों पर निजी व्यक्ति व्यक्तियों का स्वामित्व होता है। 27 नंबर, 27 का जो आंसर होगा वो बी पूंजीवाद अर्थवाद में, यानी कि उत्पादन के साधनों पर निजी व्यक्तियों का स्वामित्व, ऑप्शन नंबर बी आंसर होगा। 28 देखते हैं, गैस और बिजली उत्पादन किस अंग का है, किस क्षेत्र का अंग है? गैस और बिजली उत्पादन जो है वो द्वितीय क्षेत्र में आता है, ये भी आपके बुक से ही है, तो बुक प्लीज़ एक बार देख लीजिएगा। 29 नंबर देखते हैं, इसका आंसर हो जाएगा बी। तीस देखते, उनतीस देखते हैं, बांग्लादेश की मुद्रा क्या आप सभी को पता होगी, टका बांग्लादेश की जो है वो मुद्रा है। नेक्स्ट आगे दे चलते हैं, प्रोमो यूनिस का संबंध किससे है? यानी कि प्रोफेसर एम डी यूनिस जो है वो किससे रिलेटेड है? तो प्रोफेसर एम डी यूनिस का संबंध जो है वो बांग्लादेश से, ये बांग्लादेश के थे, ठीक है। आगे देखते हैं, प्राथमिक कृषि साख समिति को किस प्रकार का ऋण प्रदान करती है? तो प्राथमिक कृषि साख समिति जो है वो अल्पकालीन प्रकार की ऋण जो है वो प्रदान करती है, ऑप्शन नंबर ए। 32 देखते हैं, जवाहर रोजगार योजना किस वर्ष प्रारंभ हुआ? तो जवाहर रोजगार योजना उन्नीस सौ नवासी, सॉरी उन्नीस सौ उन्नासी में हुआ था, वन नाइन एट नाइन, जो कि ऑप्शन नंबर सी में है, ठीक है। तैंतीस नंबर देखते हैं, मनरेगा में एक वर्ष में कितने दिन का रोजगार देने की गारंटी है, ठीक है। तैंतीस का आंसर हो जाएगा जो कि मनरेगा के तहत आपको कितने दिन का रोजगार दिया जा सकता है, तो सौ दिन का रोजगार इसमें दिया जाता है, तो ऑप्शन नंबर डी। और देखते हैं चौंतीस, उपभोक्ता संरक्षण के लिए कितने राज्य आयोग हैं? उपभोक्ता संरक्षण के लिए कितने राज्य आयोग हैं? तो चौंतीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी पैंतीस, तो इसका आंसर होगा चौंतीस का ऑप्शन नंबर बी। आगे देखते हैं, प्रोफेसर पी सी महालनोबिस की अध्यक्षता में किस समिति का गठन हुआ था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा पैंतीस का आंसर होगा ए नंबर, राष्ट्रीय आय समिति, तो इसका आंसर ए हो जाएगा, ठीक है। आगे देखते हैं थर्टी सिक्स क्वेश्चन देखते हैं, इसमें हमारे पास अस्सी क्वेश्चन है जिसमें से आपको सिर्फ चालीस का ही देना है, ठीक है। छत्तीस देखते हैं, उपभोग व्यय और बचत का योग क्या कहलाता है? तो उपभोग और व्यय का बचत का योग जो है वो आय कहलाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा आय। सैंतीस नंबर देखते हैं, निम्न में से कौन आर्थिक चक्रीय का प्रवाह है? उत्पादन, व्यय, आय या इनमें से सभी? तो सैंतीस नंबर का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी जो है वो चक्रीय प्रवाह है, ठीक है, आर्थिक क्रिया का चक्रीय प्रवाह है। नेक्स्ट देखते हैं अड़तीस नंबर, भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान कब लगाया गया? तो भारत में सर्वप्रथम राष्ट्रीय आय का अनुमान अठारह सौ अड़सठ ईस्वी में लगाया गया था, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। उनचालीस देखते हैं, निम्न में से कौन सहकारिता का मूल तत्व नहीं है? इनमें से कौन सहकारिता का मूलभूत तत्व नहीं है? आप ये ध्यान रखेंगे, नहीं है पूछा है, तो इसका आंसर हो जाएगा अनिवार्य सदस्यता। बाकी के ये जो बी सी डी जो है वो मूलभूत तत्व हैं। चालीस नंबर देखते हैं, इनमें से कौन गैर आर्थिक संरचना है? इनमें से कौन सा जो है वो गैर आर्थिक संरचना है? तो चालीस का आंसर हो जाएगा स्वास्थ्य, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी। इकतालीस देखते हैं, संविधान का चौहत्तरवां संशोधन किससे संबंधित है? तो संविधान का चौहत्तरवां संशोधन नागरिक शासन व्यवस्था यानी कि ऑप्शन नंबर बी से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं बयालीस, निम्न में से एक नगर निगम में अधिकतम कितने वार्ड हो सकते हैं? ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको भी पता होना चाहिए। अगर आप नगर निगम में रहते हैं तो नगर निगम में एक नगर निगम में अधिकतम कितने वार्ड हो सकते हैं? तो इनमें अधिकतम वार्ड हो सकते हैं सेवेंटी फाइव, तो इसका आंसर होगा डी सेवन सेवेंटी फाइव वार्ड हो सकते हैं। चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? बहुत ही हल्का क्वेश्चन है, तो चिपको आंदोलन जो है वो सी नंबर सुंदरलाल बहुगुणा से संबंधित है। चौहत्तर देख चौवालीस देखते हैं, नेपाल में सप्तदलीय गठबंधन क्यों किया गया? तो नेपाल में सप्तदलीय गठबंधन लोकतंत्र की स्थापना हेतु किया गया, तो इसका आंसर चौवालीस का ए हो जाएगा। पैंतालीस, बहुजन समाज पार्टी की स्थापना किसने की? तो बहुजन समाज पार्टी की स्थापना कांसी राम ने की थी, ठीक है, कांसी राम, इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। दल बदल कानून लागू होता है, अपने नाम सुना होगा कि आ, कोई भी सांसद या विधायक एक दल से दूसरे दल जीतने के बाद चले जाते हैं तो उसी को दल बदल कानून के नाम से भी जाना जाता है। तो ये छियालीस का आंसर हो जाएगा, सांसद और विधायकों पर यह लागू होता है। झारखंड बिहार से कब पृथक हुआ है? सबको मेरे हिसाब से पता होगा। तो झारखंड जो है बिहार से पंद्रह नवंबर दो हज़ार को अलग हुआ था। अड़तालीस देखते हैं, इनमें से कौन संघीय प्रणाली की विशेषता नहीं है? कौन सी संघीय प्रणाली की विशेषता नहीं है? तो इसका आंसर हो जाएगा एकीकृत शासन व्यवस्था जो है वो संघीय प्रणाली में नहीं है। कौन कौन सी है? तो लिखित संविधान है, शक्तियों का विभाजन है, सर्वोच्च न्यायपालिका है। उनचास नंबर देखते हैं, लोकसभा में चुने हुए सदस्यों की संख्या कितनी होती है? तो लोकसभा में जो है वो कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो इसका भी आंसर आप सभी को पता होगा, इसका आंसर हो जाएगा पाँच सौ पैंतालीस हो जाएगा, ठीक है, पाँच सौ एक मिनट सॉरी, इसका आंसर जो हो जाएगा पाँच सौ तैंतालीस हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं, पूर्व में बांग्लादेश को किस नाम से जाना जाता था? जो कि अभी हम लोग बांग्लादेश के नाम से जाने थे जानते हैं। इससे पहले बांग्लादेश को पूर्वी पाकिस्तान की, जो कि ये पाकिस्तान में था, बाद में ये पाकिस्तान से अलग होकर एक बांग्लादेश देश बना, ठीक है। फिर इक्यावन नंबर देखते हैं, वेस्ट इंडीज संघ की स्थापना कब हुई थी? तो वेस्ट इंडीज संघ की स्थापना जो है वो उन्नीस सौ अंठावन में हुई, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। इंडिका के लेखक कौन है? सभी को पता होगा कि मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इंडिका के लेखक मेगस्थनीज होंगे, ठीक है, तो इसका आंसर सी होगा। तिरपन नंबर देखते हैं, विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश कौन सा है? तो विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश अपना ही देश है, भारत महान देश है, ठीक है, तो इसका आंसर बी होगा। चौवन नंबर देखते हैं, ठीक है, चौवन में आंग सान सू किस देश के नागरिक थे? तो आंग सान सू जो है वो म्यांमार के नागरिक थे, तो चौवन का आंसर जो है वो सी होगा। पचपन देखते हैं, क्षेत्रवाद की भावना का कुपरिणाम है। क्षेत्रवाद की भूमिका, क्षेत्रवाद की सॉरी माफ़ कीजिएगा, क्षेत्रवाद का की भावना का कुपरिणाम जो है इसका आंसर होगा अल, अलगाववाद है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। छप्पन देखते हैं, दुधवा राष्ट्रीय उद्यान क्या है? मोस्ट इजी, बहुत ही हल्का क्वेश्चन है, तो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान जो है वो उत्तर प्रदेश में है। दोस्तों प्लीज़ आपको अच्छा लग रहा है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा इसको, अपने ग्रुप में जो भी आपके टेंथ के फ्रेंड्स होंगे उनको शेयर कर दीजिएगा ताकि वो भी मॉडल से तैयारी कर सकें, ठीक है। और आप एग्ज़ाम आने से पहले एक दिन पहले भी इसको रिवाइज़ कर लीजिएगा। संतावन देखते हैं, भारत की प्रथम राष्ट्रीय जल नीति कब अपनाई गई? तो भारत की प्रथम राष्ट्रीय जल नीति जो है वो सितंबर उन्नीस सौ सतासी में अपनाई गई, तो इसका आंसर ए हो जाएगा।
विश्व में सर्वाधिक वनावरण वाला देश कौन सा है? विश्व में largest forest cover in the world, तो अंठावन का आंसर हो जाएगा अंठावन रूस है, ठीक है, आंसर ए हो जाएगा। उनसठ देखते हैं, किस मृदा में ह्यूमस की मात्रा नगण्य होती है, यानी कि ह्यूमस जो है वो नहीं पाई जाती है, तो उनसठ का आंसर हो जाएगा वो लेटराइट मृदा है, लेटराइट मिट्टी है, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं साठ नंबर, भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक क्षेत्र कौन है? तो साठ का आंसर हो जाएगा डिगबोई जो है वो भारत का सबसे बड़ा खनिज तेल उत्पादक क्षेत्र है, ठीक है। इकसठ देखते हैं, इनमें से कौन सा रोपण फसल है? इनमें से इकसठ का हम देख रहे हैं, इनमें से कौन सा एक रोपण फसल है, ठीक है। तो चाय भी है, रबड़ भी है, गन्ना है, यानी कि इनमें से सभी इसका जो आंसर होगा वो ऑप्शन नंबर डी, इनमें से सभी होगा। बासठ देखते हैं, जीवन रेखा कब चलाई गई? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है, आपको मॉडल पेपर में ये देखने को मिल सकता है आपके एग्जाम में इससे क्वेश्चन। बासठ का जो आंसर होगा, जीवन रेखा जो चलाई गई थी वो उन्नीस सौ इक्यानवे को चलाई गई थी, तो इसका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। तिरसठ देखते हैं, कांवर झील कहाँ है? बहुत ही अच्छा क्वेश्चन। तिरसठ का जो है कांवर झील जो है बेगूसराय, आप बिहार से रहते हैं तो पता होना चाहिए, बेगूसराय ऑप्शन नंबर सी। किस राज्य में संयुक्त वन प्रबंधन का पहला प्रस्ताव पारित किया गया था? तो चौंसठ का आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर डी, उड़ीसा में जो है वो संयुक्त वन प्रबंधन का पहला प्रस्ताव पारित किया गया था। इनमें से कौन अकार्बनिक खनिज है? पैंसठ देख रहे हैं, तो इनमें से जो अकार्बनिक खनिज है वो है अभ्रक, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी, पैंसठ का ऑप्शन नंबर सी होगा आंसर। भारत में किस राज्य में सर्वाधिक मैंग्रोव वन पाए जाते हैं? आपके बुक में दिया हुआ है मैंग्रोव वन के बारे में, तो इसका जो आंसर होगा वो पश्चिम बंगाल होगा, जो कि मैंग्रोव वन पश्चिम बंगाल में पाए जाते हैं, ऑप्शन नंबर बी। सिक्सटी सेवन सड़सठवां क्वेश्चन, कौन कोयला घटिया किस्म का है? इनमें से जो है वो कौन सा कोयला जो है वो सबसे निम्न क्वालिटी का है? तो सड़सठ का आंसर जो होगा वो ऑप्शन नंबर डी होगा, पीट जो है वो सबसे घटिया कोयला होता है, ठीक है। सिक्सटी एट, भारत में चाय की कृषि कहाँ से शुरू हुई? तो भारत में चाय की कृषि असम से, आपको पता है कि बहुत बड़ा उत्पादन असम से ही होता है चाय के लिए, ठीक है। तो अड़सठ का सी हो जाएगा असम। पायराइट किस प्रकार की खनिज है? तो पायराइट जो है वो धात्विक खनिज है, तो ऑप्शन नंबर ए होगा। सत्तर देखते हैं, भारत का पहला परमाणु परमाणु शक्ति संयंत्र कौन सा है? तो भारत का पहला परमाणु जो है शक्ति संयंत्र जो है वो तारापुर है, तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। प्लीज़ दोस्तों पसंद आ रहा हो तो अभी जाके चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, नहीं तो आप फिर भूल जाइएगा, ठीक। या और फिर अगर आप नहीं करते हैं तो आपको आने वाले संस्कृत, मैथ और जो भी बाकी के हैं वो मिल नहीं पाएगा आपको मॉडल पेपर जो कि ऑफिशियल सही आंसर के साथ, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोडरमा का संबंध किस खनिज से है? तो कोडरमा का संबंध जो है वो अभ्रक से है, ऑप्शन नंबर ए होगा।
किस देश ने ओपेक की सदस्यता त्याग दी? किस देश ने ओपेक की सदस्यता त्याग दी? तो बहत्तर का ऑप्शन हो जाएगा डी, डी ने जो है ओपेक की सदस्यता त्याग दी, कतर। तिहत्तर देखते हैं, इनमें से कौन सा जूट का अग्रणी उत्पादक है? मतलब जूट जो है इन इन देशों में से किसमें कहाँ सबसे ज़्यादा जूट पाया जाता है? तो इसका आंसर होगा तिहत्तर का ए, अपना भारत में ही होता है जूट, ठीक है। फिर उसके बाद चौहत्तर आ जाते हैं, आसवान बांध किस नदी से संबंधित है? तो आसवान बांध जो है वो नील नदी से संबंधित है, तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी होगा। पचहत्तर देखते हैं क्वेश्चन, अस्सी क्वेश्चन इनमें से इनमें से कौन प्राकृतिक आपदा नहीं है? तो इनमें से जो है प्राकृतिक आपदा नहीं है ये पूछा गया है। तो सुनामी जो है वो कभी भी आ सकती है, प्राकृतिक आपदा में आती है। बाढ़ कभी भी पानी का बहाव से ये बाढ़ आ सकता है। भूकंप जो है, ये सब, ये तीनों जो है प्राकृतिक आपदा है, यानी कि इनमें से जो प्राकृतिक आपदा नहीं है वो आतंकवाद है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका हो जाएगा। विनाशकारी भूकंप से बिहार किस वर्ष प्रभावित हुआ था? तो छिहत्तर का ऑप्शन 1934 में बिहार जो है विनाशकारी भूकंप 1934 में आया था। सतहत्तर देखते हैं, बाढ़ के समय कौन स्थान सुरक्षित है? तो बाढ़ के समय जो है वो ऊंची भूमि पे चढ़ के रहना ही सुरक्षित माना जाता है। सतहत्तर का ए हो जाएगा। अड़सठ अठहत्तर देखते हैं, भूस्खलन से अभिप्राय क्या है? तो भूस्खलन किसको कहते हैं? तो भूस्खलन जो है वो मलबों का खिसकने से भूस्खलन होता है, चट्टानों के गिरने से भी होता है, चट्टानों के खिसकने से भी होता है, यानी कि इसका आंसर जो होगा ऑप्शन नंबर डी होगा। अठहत्तर का आंसर जो होगा वो डी इनमें से सभी होगा। फिर 79 क्वेश्चन देखते हैं, आकस्मिक प्रबंधन का प्रमुख घटक क्या है? तो 79 का जो आंसर होगा वो इनमें से सभी, स्थानीय प्रशासन, स्वयंसेवी संगठन और स्थानीय लोग। अंतिम क्वेश्चन देखते हैं ऑब्जेक्टिव का 80 नंबर, ठीक है। भूकंप संभावित क्षेत्रों में भवनों की आकृति कैसी होनी चाहिए? यानी कि जिस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा आपको पता है कि भूकंप इस क्षेत्र में ज़्यादा आते हैं तो उसमें भवनों की आकृति किस प्रकार की होनी चाहिए? तो 80 का आंसर होगा आयतकार होनी चाहिए, ठीक है। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन 80 का होगा ऑप्शन नंबर डी। तो यहाँ पे हमने देख लिया दोस्तों पूरे 80 Objective Question, जिसमें से आपको 40 के ही आंसर देने होते हैं। एक बार हम आपको दिखा देते हैं कि इसमें सब्जेक्टिव किस तरह के पूछे जाते हैं। देखिए ये सेक्शन बी है, ठीक है। अगर आप चाहते हैं कि सब्जेक्टिव का भी आंसर दिखा दिया जाए, बता दिया जाए किस तरह से लिख सकते हैं, तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा। ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है लघु, जो कि शॉर्ट आंसर टाइप है, वियना कांग्रेस के बारे में, शुद्ध शीत युद्ध किसे कहते हैं, आप ये देख लेंगे क्योंकि एग्जाम में से इसमें से कुछ क्वेश्चन लड़ भी जाते हैं, ठीक है। साइमन कमीशन का विरोध क्यों हुआ था, उपनि उपनिवेशवाद से क्या अभिप्राय है, न्यू डील क्या है, हुआ हुआ आंदोलन का विवेचना करें। फिर उसके बाद आपके आ जाता है लॉन्ग आंसर टाइप आ जाता है, ठीक है, जिसमें से प्रत्येक प्रश्न का चार अंक निर्धारित किए गए हैं, इसमें से बनाना है। रूसी क्रांति पर मार्क्सवाद का क्या प्रभाव पड़ा, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन में महात्मा गांधी की भूमिका का उल्लेख करें। फिर उसके बाद आपकी राजनीतिक विज्ञान यहाँ पे आ जाता है, तो आप ये देख सकते हैं। मैं आपको जो है इसका पीडीएफ दे दूंगा जो कि मेरा टेलीग्राम है, इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, तो आप वहां से जाके इसको देख सकते हैं और ख़ुद से इस पे घर को घर पे बैठ के इसको क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर ये आपके एग्जाम में सेम टू सेम मैच कर मैच कर गया, क्वेश्चन आ गया तो आपके लिए बहुत अच्छा है, ठीक है। आप देख सकते हैं बहुत सारा क्वेश्चन है जो कि भूगोल, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स सभी का इसी में है, ठीक है। आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप प्लीज़ टेलीग्राम पे विजिट कीजिएगा। Thank you.